मुझे चिंता इस बात की है कि गुलाम नभी जी के बाद इस पद को जो समालेंगे उनको गुलाब नभी जी से मैच करने में बहुत दिकत पड़ेगी क्योंकि गुलाम नभी जी अपने दल की चिंता करते थे लेकिन देश की और सदन की भी उतनी ही चिंता करते थे ये ये छोटी बात नहीं है जी बहुत बड़ी बात है वरना अपोजिशन के लीडर के रूप में अपना दबदबा प्यादा करना ये सब मोह किसी को भी हो सकता है लेकिन उनों ने सदन से मैश्वरत पवार जी को भी इसी काटेगरी में रखता है तो सदन की और देश की चिं बख्षू भी इस काम को निभाया है मुझे आध है इस करोना काल में मैं एक फ्लोर लीडर्स की मिटिंग कर रहा था तो उसी दिन गुलाम नभी जी का फोन आया तो बुदी जी ये तो ठीक है आप करते हैं लेकिन आप एक काम कीजिए सभी पार्टी लीडर्स की मिटिंग जरू बुलाई है मुझे अच्छा लगा कि उन्होंने पार्टी लीडर्स के साथ सबी पार्टी अध्यक्षों के साथ बैठने का मुझे सुझाव दिया और मैंने उस मिटिंग को किया भी गुलार नभी जी के सुझाव पर किया था और मुझे कहने माए यानि इस प्रकार क संपर्ख और उसका मूल कारण है कि उनको दोनों तरफ का अनुभव रहा है सत्ता दल का भी और विपक्ष का 28 साल कारकाल यह अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है जी बहुत साल पहले की बात है शायद अट्टल जी की सरकार हो कि मैं याद ने रहा है मैं यहां सदन म किसी काम साय था मैं तो तब राजनीति में नहीं था इस यह इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में नहीं था मैं संगर्ण का काम करता था तो मैं और गुलाब नभी जी ऐसे ही लॉबी में गपे मार रहे थे अब जैसा पत्रकारों का स्वफाव रहता है वड़ाब नजल लगाए गुलाब नभी जी ने बहुत बड़िया जवाब दिया आथा वो जवाब हम लोगों के लिए बहुत काम उने वाला है उन्हों नहीं का भाई देखिए आप लोग हमको अखवारों में या टिवी माध्यमों में या पब्लिक मीटिंग में लड़ते जगड के देखते हो ले जैसे एक परिवार का वाताओं कहीं नहीं होता है इतनी हमारी आत्मतिया होती है इतने सुखदोख होते हैं यह जो स्पिरिट है वो स्पिरिट अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है गुलाम नभी नभी जी का एक शौक शाइद बहुत कम लोगों को पता होगा और कभी उनके साथ बैठोगे तो बताएंगे हम सरकारी बंगलों में रहते हैं तो बंगले की दिवारे अपना सोफा सेट उसी के आसपस हमारा दिमाग रहता है लेकिन गुलाब नभीजी ने उस बंगले में जो बगीचा बनाया है यह एक प्रकार से कश्मीर की घाटी की याद दिला दे है आईसा बगीचा बढाया है और इसका उनको गर्व भी है वो समय देते हैं नहीं नहीं चीजे जोडते हैं और हर बार जब कॉंपटिशन होती है तो उनका बगलों रवर्वल नहीं आता है क्यारे अपने सरकारी जगा को भी कितने प्यार से समालना यानि बिल्कुल मन से उन्हों ने इसको समालना है हमारी बहुत गहरी निकरता रही है उसकारता में शायद ही कोई ऐसी घटना नहीं मिल सकती है कि जबकि हम दोनों के बीच में कोई संपर्ख से तुना रहा एक बार गुजरात के यात्री क्योंकि जमुकिश्मिर में जाने वाले टूरिस्ट में गुजरात बहुत बड़ा न से पहले गुलाम नभी जी का मुझे फोन है और वो फोन सिर्फ सुचना देने का नहीं से उनके आशू रूक नहीं रहे थे फोन पर उस समय प्रणव मुखर जी साब डिफेंस मिनिस्टर के रहे थे मैंने उनके फोन किया बरगा साब अगर अगर फोर्स का हवाई जहाज मिल जाए इंडेड़ बाड़ी को लाने के लिए रात देर हो गई थी और मुखर जी सामने रहा आप चिंता मत कीजिए मैं करता हूं भी होसता है लेकिन रात में फिर गुलाम नमी जी का फोन आया वे अर्पुट थे अर्पुट थे उन्हें मुझे फोन पिया और जैसे अपने परिवार के सदस्य की चिंता करें बैसे चिंता बैसे चिंता पर सब्ता जीवन में आते रहती है लेकिन उसे कैसे पचाना मेरे लिए बड़ा बाहुपल था दूसरे दिन सुबह फोन आया तो मोडीजे सब लोग पहुंच गई इसलिए एक मित्र के रूप में गुलाब नभीजी को गटना और अनुभव के आधार पर मैं आधर करता हूँ और मुझे पुरा विश्वास है कि उनकी संव्यता नम्रता इस देश्ट लिए कुछ कर गुजरने की उनकी कामना वो कभी उनको चेंड से बैठने ने देगी और मुझे विश्वास है कि जो भी दाईत में जहां भी वो समानेंगे फिर जुरूर वैल्यू एडिशन करेंगे कॉंटिबिशन करेंगे और देश उनसे लभाविन प्रित होगा इस अवरा पॉक्ता विश्वास है मैं फिर एक बाद उनकी सेवाओं के लिए आधर पुर्वक धन्यवास करता हूँ और व्यक्तिक अद्रूप से भी मेरा उनसे आगरह रहेगा कि मन से मत मानो कि अब आप इस सदन में नहीं हो आप के लिए मेरे द्वार हमेशा खुले इन चार मानिय सदसों के लिए खुले हैं आपके विचार आपके सुझाव क्योंकि देश में सब बहुत जरूरी होता है यह अनुभव बहुत काम आता है मुझे मिलता रहेगा यह पेख्षा में रखता ही रहूँगा आपको में निवरूत होने नहीं दूँगा फेर एक बार बहुत शुकाम नाए धन्यवाद